Mayawati जी ने दबाव में बयान दिया हो, क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, जहाँ तक बात है प्रधानमंत्री बनाने की, तो कांग्रेस को नसीहत लेनी चाहिए और अखिलेश जी की बात को मान करके उनको प्रधानमंत्री का कैंडिडेट डिक्लेयर करना चाहिए और जो कई हमारे प्रदेशों में विधायक तोड़ के ले गए थे उसके लिए माफ़ी मांग लेनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक बात है दबाव की, दबाव कुछ भी नहीं है, न समाजवादी पार्टी पे है न बसपा पे है। दबाव था 2004 से 2014 तक जब यूपीए की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, तो समाजवादी पार्टी के नेता के खिलाफ भी और हमारे BSP के नेता के खिलाफ भी, यानी कि माननीय मुलायम सिंह यादव जी के खिलाफ भी और माननीय Mayawati जी के खिलाफ भी आय से अधिक संपत्ति के केस सीबीआई से रजिस्टर्ड करा के जेल में डालने की तैयारी करती थी कांग्रेस ने। हालांकि वो केस चला, सुप्रीम कोर्ट में जाकर के वो सब रफा दफा हुआ, दूध का दूध पानी का पानी हुआ और न्याय मिला। तो दबाव तो जब था, दबाव की कोई भी चीज़ नहीं है, पर अखिलेश जी अच्छी बात कर रहे हैं, Mayawati जी ने भी कई बार अच्छी बात करी है और यूपी में ये दोनों नेता अगर अच्छी बात करें तो यूपी किसी के पास की बात नहीं है। फिर यूपी उसकी होगी जिसके साथ एसपी और BSP होगी, और जिसकी यूपी होगी देश उसका होगा।
जी, इसके साथ इसको लेकर कर्नाटक के मंत्री का बयान आया है कि तंबू में दो डॉल रख दी गई हैं और उन्हें राम बताया जा रहा है। BJP जो है वो लोगों की भावनाओं को धोखा दे रही है, लोगों को धोखा दे रहे हैं। क्या कहेंगे आप इसको लेकर?
देखिए, कांग्रेस के ने कहा, BJP को कहा, तो जवाब तो ये तो BJP का दे या कांग्रेस का दे, मेरे से तो मतलब नहीं है।
हम्म।
लेकिन मैं एक बात कह रहा हूं, अगर BJP को हराना है, सो कॉल्ड इंडिया गठबंधन जो है, उसमें इन लोगों को समझाना पड़ेगा और उनको समझ में आना चाहिए कि आज 75% के करीब लोग देश में सनातनी हैं जो भगवान राम में विश्वास करते हैं और माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश से मंदिर बन रहा है।
हम्म। हम्म।
इस तरह के बयान बंद करने चाहिए और किसी भी धर्म के धार्मिक स्थानों के बारे में कोई भी इस तरीके का बयान अगर देता है तो हम उसकी निंदा करते हैं। हम सभी जाति धर्मों के राजनीतिक संस्थानों, धार्मिक जगहों की हम पूरा इज्जत करते हैं और सम्मान करते हैं और उनके लोगों की जो आस्था है उनकी आस्था को ध्यान में करके किसी को भी ऐसी बयानबाजी नहीं करनी चाहिए।
जी, न्याय यात्रा कर रहे हैं और उन्होंने बयान भी दिया 22 तारीख को लेकर कि ये कार्यक्रम आरएसएस और BJP का है, राजनीतिक कार्यक्रम हो गया है, प्रधानमंत्री कार्यक्रम कर दिया गया है, इसीलिए कांग्रेस अध्यक्ष ने इसे बॉयकॉट किया। हमारा जो धर्म है वो हमारा निजी होना चाहिए, सार्वजनिक नहीं। क्या कहेंगे?
देखिए, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद मंदिर बन रहा है और हम पक्षधर हैं, सभी जाति धर्मों के धार्मिक स्थानों की इज्जत करनी चाहिए।
हम्म।
तो जो मंदिर का भी है, इस पे मेरे हिसाब से किसी को कोई भी बयान नहीं देना चाहिए। अगर कोई भी कुछ बोलता है तो उस धर्म के लोगों के लिए उनकी आस्था पे चोट पहुंचती है और अगर इस तरीके से बात करेंगे तो विपक्ष और कमज़ोर हो जाएगा और विपक्ष का कमज़ोर होना देश को कमज़ोर करेगा और देश का कमज़ोर होना किसी भी कीमत पे ठीक नहीं है। जहाँ तक बात है इस पैदल यात्रा की, कुछ नहीं करना चाहिए, राजनीति सामने सीधी साफ दिख रही है। जो कांग्रेस हमारे कई प्रदेशों में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, Uttarakhand में, छत्तीसगढ़ में विधायक तोड़ के लेके उनकी माफ़ी मांग लें और कुमारी बहन Mayawati जी को जो अखिलेश जी कह रहे हैं प्रधानमंत्री का कैंडिडेट बना लें, तो यात्राओं की जरूरत नहीं है, अपना आप BJP को पूरे देश में आराम से हराया जा सकता है।
जी, एक सर, क्योंकि 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होनी है, उससे पहले अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में केजरीवाल जो हैं सुंदरकांड का पाठ करा रहे हैं। 22 तारीख को ममता बनर्जी भी कह रही हैं कि बंगाल में वो रैली निकालेंगी। क्या कहेंगे इसको लेकर जो पार्टियां कर रही हैं?
घूम फिर के तुम्हारा प्रश्न एक ही है, सभी धर्मों के धार्मिक स्थानों की सभी राजनीतिक पार्टियों को इज्जत करनी चाहिए और जहां माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी हो और जहां पे देश की लोगों की ज़्यादातर की आस्था का सवाल भी हो, ऐसे में कोई भी बात ऐसी नहीं बोलनी चाहिए जो BJP को उसका मुद्दा बनाने का मौका मिले और BJP उन मुद्दों को लेकर के विपक्ष को कमज़ोर कर दें और विपक्ष का कमज़ोर होना देश के लिए ठीक नहीं है।
ठीक।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।